शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कर दो कर देवियानी की सिट्टी पिट्टी गुम होती देखी याद मसा आ गया मैं खुद सोच ही नहीं सकता था कि वो मेरे लिए रो भी सकती है रो रो के आंखें ये मोटी मोटी सूज गई कि कुछ लोग होते ही ऐसे हैं बाहर से कठोर और अंदर से नरम तेकिन देवियानी जी को ऐसा लगा ही क्योंकि आप खर छोड़ कर चले गए हैं हां हां मैं खुद सोच सोच के हैरान हो रहा हूं चलिए जो भी हो आप सब को इस व आटक का एक स्क्रिप्ट मिल गया चलिए रखता हूं अब तो घर टाइम पर ही जाना होगा वरना आप जानते हैं न क्या होगा है नमस्कार कर्मा गरम चाहे लिजे थैंक्यू हुँ हुँ अच्छे बनी है पापा एक बात बताएंगे पूछ मैं चानती हूं कि उस दन ममी की दवाई के लिए पैसे आप ही ने रखे थे पर हमारे पास तो पैसे थे ही नहीं ना पापा फिर वो पैसे अरे बेटा क्या फरक पड़ता है कि वो पैसे कहां से आए देख बड़ी बात यह है कि समय पर तेरी ममी की दवाई आदो अब में पापा अपही ने कहा था ना क्यो पैसे सही तरीके से ना आए वो का भी बरकत नहीं देते तुझे क्या लगता है बिटा तेरी मम्मी की दवाई के लिए जो पैसे आये थे तो गलत तरीके से आयता है बस इतना ही समझपा ही अपने पापा को तू नहीं पापा, मेरा वो मतलम नहीं था बैग विटा एक बाप हमेशा यादा था तेरे पापा ने अपना आधा शरीफ जरूर खोया है लेकिन जमीर वो अभी मुकमल है और अगर कभी उसे खोने की नौबत आगई ना तो अपना सबीर खोने के बज़ाए मैं मरना ज्यादा पसंद करूँगा एए बापा ऐसा बद कहिए प्लीज जानती हूँ कि आप कभी कुछ गलत नहीं कर सकते पर फिर भी मताने क्यों मेरा मन डर्सा गया था कि कहीं हम लोगों के लिए आपको अपने उसूरों से समझोता ना करना पड़ जाए मजे माफ कर दीजे पापा, I'm sorry वक्त ही खराब है बेटा है हम सब के मन में समय समय पर ऐसे ड़र जरूर आएंगे लेकिन उन सब से पार पाना ही तो जिंदेगी है ना बेटा वक्त कैसा भी हो अच्छा या बुरा कठी जाता है भावी, sorry भावी लेकिन इसमें अदुल की गलती नहीं है शायद मैं ही उसे अपनी माँ ठीक से नहीं क्या पाई जिससे उसे ये मिस इंडिस आने होगी कि मैं उससे ब्रेक आप कर रही हूँ और इसलिए वो कुछ भी करेगा क्या करनो अरे कम से कम तुम्हें तो सोचना चाहिए मैं माफी मांगती भावी उसकी तरफ से प्लीज उसे माफ कर दो कन्नू मुझसे माफी मांगने से क्या फायदा तुम घर के और लोगों के बारे में सोचो न उसके उसे स्टूपिट से सुसाइट नूट के वज़े से हमारे घर के लोगों को कितनी तकलीफ हुई है देखा ना तुमने खुद ने अच्छा भी पानी पकड़ो और चलो अब ऐसे ही अगर मू लटका की रखोगी न करनो तो बाहर सबको पता चल जाएगा और सोच लो तुम्हारे तीनों भाईयों को पता चल गया तो क्या होगा थैंक्स भाबी चलो मेरी समझ में नहीं आ रहा वो वो लेटर लिखा किस तो बाउजी मुझे तो लगता है किसीने हमारे साथ बहुत बहुत गंदा मजा किया है वो कमीना मुझे एक बार मिल जाए ना तो मैं उसकी गर्दन मरोड रहे है बाउजी ये जो सारी गलत फहम है और ये जो खन्फूशन हुआ है वो सिर्फ वो सुसाइट नोट की वज़े से हुआ है क्योंना हम वो सुसाइट नोट पुलिस को दे दे और पुलिस ही उस लिखने वाले को पकड़े और उसकी ये पटाई करे अरे कनिका बेटा तुम्हें बहुत खासी आ रही है दवाई दूं क्या नई मा वो निवाला टग गया था ना इसलिए अच्छा अच्छा अरे हाँ मुझे आपसे एक बात पूछने थी आपने वो जो खड़ी रखवाई थी ना तीवारी साब के या पंद्रा सो रुपे में क्यों रखवाई थी अगर आपको पैसे चाहिए थे तो मुझे मांग ले दे मैं मना थोड़ी ना करते हैं बाउजी पानी आरे याँ सब को खासी क्यों आ रही है पेड़ा इक बाद बताओं ये पराथे तुमने बड़े टेस्टी बनाया और इसमें जो तुमने ने मिर्ची डाली है न उससे तो और ये टेस्टी हो गया अच्छा वो बताई न वो घड़ी के बारे में जो मैं पूछ रही थी अब मैं कैसे बताओं इसको कि जो घड़ी में गिर्वी रखकर आया हूँ वो मेरी नहीं नियती के पापा की है उन्हें पैसे की जरूरत थी खुब तो जा नहीं सकते थे इसलिए मेरे हाथ गिर्वी रखवाई क्या सोच रहें अब बताईए न अरे दिव्यानी मेरी घड़ी मेरे पास है यह देखो तो फिर तिवारी अंकल ने इतना बड़ा जूट क्यों बोला अरे जूट कहां बोला तिवारी के पास तो मैंने अपने दोस्त की घड़ी गिर्वी रखी थी जेड़ हजार में बस क्य कि दोस्त की हेल्प करना तो अच्छी बात है डाइड लेकिन अप फिकर मत कीजे मैंने तिवारी अंकल से कह दिया है कि वह घड़ी पिजवाद है हाँ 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 अभी उनीका तो फोन आय था अब उनका घड़ी लेके निकल गया है अब तो पॉंचने भी वाला होगा है हम उसे घड़ी ले लेंगे और उसे पैसे दे देंगे और वो घड़ी आपने दोस्को दे दीजेगा और डाड़ आप उनसे कहिएगा कि जब धी उनके पास पेर पैसे हूं वह में लोटा दे हमें कोई जल्दी नहीं है अरे बेटा जिसकी घड़ी है वो पैसे वो देगा आपना हमको पैसे दे मैं काम करता हूं मैं तिवारी साब को फोन करता हूं और उनको मना कर देता हूं है वो ही आया होगा मैं देखता हूं नमस्ते सर्, सर् तिवारीजी ने घड़ी भेजिए यहां पैसे का रखे मैंने यह तिवारीजी को देते हूं जी सर्, दूबिटा अरे अमबर बिटा देख लूना वो ही घड़ी है ना ठीक ठाक है चल रही है अरे रहने देख लिए घड़ी है अहां बिटा पाता पापा एक मिनट मुझे घड़ी दिखाए एक मिनट दीची ना पापा दिखाए ना यह मेरी मम्मी के लिए मेरे लिए नई लाइफ लेना और यह मेरे पापा के लिए क्या जुरुत थी बेटा इतना सब लाने की है अरे मुझे भी तो आनन चाहिए था आप सब लोगों को गिफ देने का चलो चलो देखो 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 कैसी लगी मम्मी बहुत प्यारी है और तुझे बहुत अच्छी अरे बेटा लेकिन ये तो बहुत महेंगी होगी ना पसंदा ही ना आपको हां लेकिन क्या जरूत थी बेटा इस पे इतने पैसे बरबाद करने की पापा प्लीज मैं इतना भी नहीं कर सकती क्या आप हम सब के लिए कितना कुछ करते हैं कभी मैंने कहा कि क्यों करते हैं नहीं कहा ना तो अब आप भी ये वाच उतने ही प्यार से रखी ना जितने प्यार से मैं लाई हूँ चा भाई ने लेता हूँ बस चलिए पहनिया प्रोमिस कीजिए पापा ये वाच अब आप रोज पहन देंगे और कभी भी विन उतारींगे ना आतञा कि नहूदार दे ना लेकिन वैसे आपको प्रोमिस करना पड़ेगा बाग ही कभी भी भी न उतारींगे आप पकाप्रोमिस जब तक मेरी जान में जान है, मैं तेरी इस गिफ्ट को अपने आप से कभी अलग नहीं करूँगा, बस? पापा अरे नियती, क्या हुआ? ये ये मेरे पापा की गड़ी है मैंने खुद उने गिफ्ट की थी आपके पास कैसे आई? मेरे पापा ही आपके दोस्त है ना? जिनके आपने घड़ी गिर्फी रखी क्यों? मेरे पापा ने मुझसे प्रॉमिस किया था कि वो वो खबी भी से इसे अपने आप से दूर नहीं करेंगे ऐसा क्यों किया उनोंने? अपने पापा को गलत मत समझा बेटा जरूर उनकी कुछ जरूरत होगी कि मैं तुम्हे बताता हूँ कि हुआ क्या हुआ क्या? अरविन शर्मा बोल रहा हूँ मुझे आप से बहुत जरूरी बात करनी है बेटा अगर मेरे पास पैसे होते तो मैं उनकी घड़ी कभी गिर्वी ना रखने देता लेकिन मैं क्या करूँ? मेरे पास पैसे थे नहीं और किसी से पैसा मांगना मुझे अच्छा नहीं लगता बेटा तो मैंने सुचा कि नाटक के बाद मेरे पास कुछ पैसे आ जाएंगे तो उससे मैं घड़ी छुड़वा लूँगा और इससे पहले ही तिवाडी के बच्चे ने अपना रंग दिखा दिया माजी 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 यह लीजी चास पी लीजे आज सुची पराटे बहुत हैवी हो गये थे ना इससे हजम हो जाएंगे इनको दी सबसे पहले बाके सबको भी देदी अच्छा किया बाद में पीठती हूँ माजी कुछ कहना चाहती हो क्या नहीं मैं आपकी हेल्प कराउ नहीं तुमैंतबटा है दी पुए सारे काम खुद करना पसे हुँग संधि पता है माजी पिजह कितना काम करती नहीं अब क्या के तो हम सब बेकार है थए माजी, वसे नियती के पापा को ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्यों, क्या क्या नियती के पापा नी, अरे, बाउची के हाथ अपने घड़ी गिर्भी रखवा दी, उन्हें एक बार भी नहीं सोचा, कि नियती को कैसा लगेगा, कितना करती है बेचारी वो उनके लिए, एक बह कि बाउची के हाथ ने घड़ी देखकर, नियती का क्या हाल हुआ था, देखो मंचली, ये नियती के ना माएके का मामला है, हमें इन बातों से क्या लेना देना, और मुझे बिल्कुल पसंद ही है कि मैं किसी के मामलों में दखल अन्दाजी करू, और नहीं मुझे ये कि कोई मेरे मामलों में तखल अन्दाजीक है, मुझे बिल्कुल पता है, और यही ठीक भी है, पर माजी, नियती के घर की प्रॉब्लम्स कहीं, हमारे घर की प्रॉब्लम्स ना बन जाएं, तुम कहना क्या चाहती हो, नियती इस घर की बहु है, लेकिन उसकी पूरी तंखा उसके माएके में जाती है, और अब तो, अमबर बह्या की तंखा का बड़ा हिस्सा भी उसके घर पर ही खर्च होता है, पर आपने कभी कुछ नहीं कहा, बलकि आपने तो आगे बढ़कर उनकी मदद की है, लेकिन फिर भी देखिये न, नियती के पापा ने क्या किया, बाउ अब तक तुने ने पूरे बाजार में ये बात पहला भी होगी, कि शास्त्री परवार की फार्नेशल कंडिशन अच्छी नहीं है, और वो अपना समान बेच पचकर अपमें घर चलाते हैं, क्या इज़त रह गई होगी हमारी, और माजी, तो कोई पहली बार नहीं हो रहा है अब को याद है, जब नेते के घर वाले बेगर हुए थे, तब क्या हुआ था? अंबर भजय ने जा जाकर एक एक से पतनी कहां कहां से पैसे का इंतिजाम किया था, अब उन्होंने किसे से ये तो नहीं कहोगा ना, कि मेरे ससुर के सर पर छट नहीं है, तो मुझे पैसे दे पर अगर ऐसे ही चलता रहा, तो सोचिए हमारी क्या इज़त रह जाएगा, आप मुझे गरत्मत समझेगा, उजे लिया किसे कोई प्राब्लम नहीं है, सची, उते मेरी छोटी बहन जैसी है, लेकिन मैं इस घर की बहू हुँ है, और ये घर मेरे लिए सब से ज़्यादा मान चलती हो माजी, दो दिन से ओफिस नहीं गई हूँ, आज तो जाना ही पड़ेगा, अब छास पी रिचेगा चलती है, प्रेष्ट करले के लिगा है, सब सकता उलती है, भी बहुँ है, जो भी झालती है, लिए झालती है, से अवाढ़ेगा झालती है, नहीं।